लास्ट क्लास में हमने जो है इंट्रोडक्शन कर रखा था स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का, और उसमें काफ़ी कंसेप्ट भी हमने सीखे थे। तो बेसिकली जो आज हमारा टॉपिक रहेगा वो काफ़ी कंसेप्चुअल और काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, क्योंकि पिछले कल वाला जो टॉपिक्स थे वो एक जनरल टॉपिक था जिसको समझना बहुत ज़रूरी था अगर आप स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में फर्दर आगे चीज़ों को बढ़िया तरीके से समझना चाहते हो। तो आज के जो हमारे टॉपिक्स रहेंगे, सबसे पहली मैं बात करूंगा कि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स को जो हम स्टडी करते हैं तो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स में कौन-कौन से बेसिक अजम्पशंस उसके रहते हैं और किन बेसिक अजम्पशंस के ऊपर आपका जो है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल जो है वर्क करता है। तो सबसे पहले आप हेडिंग देंगे, सबसे पहले आप हेडिंग देंगे assumptions in strength of material, assumption, assumption in strength of material, ठीक। तो माय डियर स्टूडेंट्स, एक चीज आप लोग हमेशा ध्यान में रखेंगे कि जो आपका सब्जेक्ट है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, ये बेसिक पांच अजम्पशंस के ऊपर हमेशा काम करता है। पांच बेसिक अजम्पशन है जिन, जिनके ऊपर जो है आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल काम करेगा, ठीक है। उसके अलावा कुछ और अजम्पशंस या कुछ और प्रॉपर्टीज अगर आपको वहां पे क्वेश्चन में अगर नहीं दी गई है तो फर्दर यही पांच अजम्पशंस होंगे जिसके ऊपर पूरा का पूरा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल काम करता है। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहला जो अजम्पशन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में लिया जाता है, हम यहाँ पे ये अज्यूम करते हैं कि जो भी मटेरियल आप यूज कर रहे हो, जो भी मटेरियल के ऊपर आप लोग लोड वोड लगा रहे हो, टेस्टिंग वेस्टिंग कर रहे हो, उस मटेरियल को हम लोग आइसोट्रॉपिक और होमोजीनियस मानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला अजम्पशन क्या है, material is assumed to be, material is assumed, assumed to be, material is assumed to be, material is assumed to be isotropic, isotropic and homogeneous, homogeneous, ठीक। तो सबसे पहला अजम्पशन क्या बोलता है कि जो भी आपका मटेरियल होगा उसको हम होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक हम उसको अज्यूम करेंगे, ठीक है। अब देखिए, अब सवाल ये होता है कि आइसोट्रॉपिक किसे कहेंगे हम और होमोजीनियस किसे कहेंगे हम, ठीक। कोई बता सकता है what is isotropic and what is homogeneous?
यस, होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक कोई बताएगा? Property is same in every direction, very good Vinay, property is same in every direction, उसको क्या बोलेंगे हम? आइसोट्रॉपिक बोलेंगे, राइट। उसको क्या बोलेंगे हम? आइसोट्रॉपिक बोलेंगे, ठीक है। होमोजीनियस किसको बोलेंगे? होमोजीनियस किसको बोलेंगे? होमोजीनियस किसको बोलेंगे? यस, होमोजीनियस किसको बोलेंगे? Single material substance, single material substance, Vinay का कहना है सिंगल मटेरियल सब्सटेंस। देखिए बेटा, सबसे पहली बात तो हम बात कर रहे हैं आइसोट्रॉपिक की, आइसोट्रॉपिक, आइसोट्रॉपिक की हम बात कर रहे हैं। देखिए आइसोट्रॉपिक की हम बात कर रहे हैं, तो my dear students, isotropic material आपका वही मटेरियल कहलाता है जिसकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज जो है, ये इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स जो आप बोल सकते हो, वो क्या हो, इंडिपेंडेंट ऑफ डायरेक्शंस हो। इंडिपेंडेंट ऑफ डायरेक्शन से कहने का मतलब है हर डायरेक्शन में किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, ध्यान रखना किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट की बात कर रहा हूं मैं, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हर डायरेक्शन में अगर आपकी इलास्टिक प्रॉपर्टी सेम आ रही है तो ऐसे मटेरियल को हम आइसोट्रॉपिक बोलेंगे। देखिए मैंने क्या बोला, इसको एक बार मैं लाइन में लिख लेता हूं। तो देखिए मैंने क्या बोला, a material, a material is said to be isotropic, is said to be isotropic, isotropic when it exhibit, when it exhibit, when it exhibits same elastic properties, properties in any direction, in any direction at a given point. देखिए अब यहां पे जो ध्यान देने वाली बात है, यहां पे जो ध्यान देने वाली बात है my dear students, that is this, at a given point, at a given point मतलब क्या है, किसी एक पॉइंट पे, किसी एक पॉइंट पे हर डायरेक्शन में अगर आपके मटेरियल की प्रॉपर्टी सेम है तो उसको बोलेंगे हम आइसोट्रॉपिक। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल देखिए, फॉर एग्जाम्पल देखिए, मान लो मेरे पास क्या है बेटा, मेरे पास ये मटेरियल है एक, ठीक है, मेरे पास ये मटेरियल है एक, like this, this is our material, wait, मेरे पास ये मटेरियल है, ठीक, इस शेप का मेरे पास कोई मटेरियल है लाइक दिस, ठीक, ये पर्टिकुलर शेप का मटेरियल मेरे पास है, ठीक है। तो यहाँ पे डिफरेंट एक्सिस होंगे इसकी, vertical centroidal axis like this, this is your vertical centroidal axis, this is your horizontal centroidal axis and this is your longitudinal axis. ये बात क्लियर है? इन तीनों के बारे में हम बात कर चुके थे, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, यहाँ पे ये जो आपके पास, अ, सब्सटेंस है, इस सब्सटेंस का जिस मटेरियल से बना हुआ है, इस मटेरियल को हम लोग आइसोट्रॉपिक क्या बोलेंगे, कब बोलेंगे? आइसोट्रॉपिक हम तब बोलेंगे अगर किसी गिवन पॉइंट पे, मान लो मैं क्या बोल रहा हूँ, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे मान लेता हूँ कि यहाँ पे कोई पॉइंट है, यहाँ पे, यहाँ पे कोई पॉइंट ए है, ठीक है, for example this is point A. तो क्या बोल रहा हूँ, किसी एक पॉइंट पे हर डायरेक्शन में अगर इलास्टिक प्रॉपर्टीज इसकी सेम है, हर डायरेक्शन में इलास्टिक प्रॉपर्टीज इसकी सेम है, फॉर एग्जाम्पल ये इसका जेड डायरेक्शन हो गया, ठीक है, ये इसका वाई डायरेक्शन हो गया और ये इसका एक्स डायरेक्शन हो गया, लाइक दिस। तो अगर इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज पॉइंट ए पे, ठीक है, पॉइंट ए पे इलास्टिक प्रॉपर्टीज आपकी सेम हो रही है सब डायरेक्शन में, मतलब इलास्टिक प्रॉपर्टीज फॉर एग्जांपल मैं मान रहा हूं कि फॉर एग्जांपल आई एम अज्यूमिंग कि आप यंग्स मॉडुलस की बात कर रहे हैं, ये इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टी है फॉर एग्जांपल, तो Young's modulus of elasticity of point A in Z direction must be equals to Young's modulus of elasticity of point A in Y direction must be equals to Young's modulus of elasticity of point A in X direction. तो मतलब हर डायरेक्शन में, हर डायरेक्शन में क्या है माय डियर स्टूडेंट्स, हर डायरेक्शन में अगर इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज या इसका strength, for example elastic properties या इसका स्ट्रेंथ इसका हर डायरेक्शन में सेम आ रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, आइसोट्रॉपिक। इसको क्या बोलेंगे हम, आइसोट्रॉपिक। तो मैंने क्या बोला, देखिए जरा बेटा, मैंने ये बोला a material is said to be isotropic when it exhibits same elastic property in any direction at a given point. किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हर डायरेक्शन में, हर डायरेक्शन में, मैंने तो यहाँ पे तीन, तीन डायरेक्शन बता दिए, अब हर डायरेक्शन की बात करूं, चाहे इस डायरेक्शन में हो, चाहे मतलब जितने भी डायरेक्शन में, हर डायरेक्शन में अगर इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टी सेम है तो ऐसे मटेरियल को हम लोग आइसोट्रॉपिक कहते हैं। Is this clear to everyone? Is this clear to everyone? Yes और नो जल्दी से बताएंगे बेटा। क्या ये बात सभी को क्लियर है? क्या ये बात सभी को क्लियर है? क्या ये बात सभी को क्लियर है? वेरी गुड, वेरी गुड। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ ना, इसका मतलब ये हुआ कि properties are independent of direction. अगर आइसोट्रॉपिक है तो प्रॉपर्टीज क्या हो जाएगी, डायरेक्शन की इंडिपेंडेंट हो जाएगी, मतलब किसी भी डायरेक्शन में सेम है तो ऑब्वियसली बात है डजंट मैटर, प्रॉपर्टी सेम हो जाएगी। तो आप एक और लिख सकते हो, दैट इज properties, that is properties are, are independent, independent of directions. Properties are independent of directions. हाँ जी, यहां तक बात क्लियर है सभी को? Is this clear up to this point? Yes और no? Is this clear up to this point? Yes please. Is this clear up to this point? ठीक है, तो <clears throat> आपका जो पहला अजम्पशन था जिसके ऊपर आपका Strength of Material काम करता है, क्या था पहला assumption? Material is assumed to be, material is assumed to be isotropic. सबसे पहली बात, आइसोट्रॉपिक हम लोग क्या करते हैं, मटेरियल को मान के चलते हैं। तो इसका मतलब क्या है, हम इसका मतलब ये है कि किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे हर डायरेक्शन में हम ये मान के चल-, चलते हैं कि इस मटेरियल का जो प्रॉपर्टीज है वो क्या रहेगी, सेम रहेगी। प्रॉपर्टीज क्या रहेगी बेटा, सेम रहेगी। ठीक है, बात क्लियर है, यस और नो? ठीक। दूसरा अजम्पशन, इसी अजम्पशन का जो दूसरा पार्ट है क्या बोलता है, होमोजीनियस। तो हम क्या करते हैं, मटेरियल को होमोजीनियस भी मानकर चलते हैं। हम मटेरियल को क्या मानकर चलते हैं बेटा, होमोजीनियस भी मानकर चलते हैं। तो सबसे पहली बात तो अब हमें यह समझने की जरूरत है कि होमोजीनियस क्या होता है। हमें सबसे पहली बात अब यह समझने की जरूरत है कि होमोजीनियस क्या होता है। होमोजीनियस, होमोजीनियस। चलिए तो देखिए my dear students, कुछ आंसर्स मुझे आए थे आप लोगों के, बताया था किसी ने। अब देखना जरा, इसको ध्यान से सुनना, अब मैं जो बत-, बत-, आपको बताऊंगा अभी, ठीक है। अब देखिए, अगर किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे इलास्टिक प्रॉपर्टीज हर डायरेक्शन में सेम हो तो वो तो हो गया आपका आइसोट्रॉपिक, ठीक है। होमोजीनियस के लिए कंडीशन चेंज हो जाती है। किसी भी मटेरियल को हम होमोजीनियस कब बोलेंगे? किसी भी मटेरियल को हम होमोजीनियस तब बोलेंगे अगर दो डिफरेंट पॉइंट पे किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में उसकी प्रॉपर्टी सेम आती है। दो डिफरेंट पॉइंट पे, अलग-अलग पॉइंट पे किसी एक गिवन डायरेक्शन में अगर प्रॉपर्टी सेम आती है तभी जाके उसको हम होमोजीनियस बोलेंगे। होमोजीनियस मतलब एक जैसा, किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में एक जैसी प्रॉपर्टी आती है ना बेटा, उसको बोलते हैं हम लोग होमोजीनियस। देखिए मैंने क्या बोला, एक बार देखिए जरा इसको, मैंने क्या बोला, a material, a material is said to be, is said to be homogeneous when, when it exhibits, when it exhibits same elastic properties, same elastic properties at any point in a given direction, ठीक। तो आप देखिए यहाँ पे की पॉइंट क्या है बेटा, यहाँ पे जो आपका की पॉइंट है ये है एट एनी पॉइंट, मतलब किसी भी पॉइंट पे किसी एक गिवन डायरेक्शन में अगर आपकी प्रॉपर्टीज क्या आती है बेटा, सेम आती है, तो उसको क्या बोलूँगा मैं, होमोजीनियस बोलूँगा। चलिए आपको बात समझ नहीं आई अभी, कोई बात नहीं, इसको हम फिर समझेंगे। देखिए फिर से ले आओ उस बॉडी को, फिर से ले आते हैं हम, ठीक, फिर से ले आते हैं उस बॉडी को, ले आओ। ये मेरे पास मटेरियल है, ये मेरे पास मटेरियल है, लीजिए सर, ये मेरे पास मटेरियल है, ठीक है जी, ये मेरे पास मटेरियल है, ठीक है सर। अब यहाँ पे देखिए इस पर्टिकुलर जो आपके पास मटेरियल है इसमें डिफरेंट एक्सेस है, vertical centroidal axis, horizontal centroidal axis and longitudinal axis, like this. Clear है सर? अब देखिए, अब हमने क्या बोला बेटा, हमने ये बोला कि किसी भी पॉइंट पे, पॉइंट कोई भी हो सकता है, पॉइंट कोई भी हो सकता है, पॉइंट यहाँ पे ए पॉइंट हो सकता है लाइक दिस, पॉइंट यहाँ पे फॉर एग्जांपल इसी पॉइंट पे यहाँ पे बी पॉइंट हो सकता है लाइक दिस, ठीक। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, किसी भी पॉइंट पे at any point in a given direction, given direction कोई भी ले लो, अगर आप y लेना चाहे y ले लो, अगर आप z लेना चाहे z ले लो, अगर आप x लेना चाहे x ले लो, ठीक। फॉर एग्जाम्पल मैं बात कर रहा हूं कि पॉइंट ए पे, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं तो मैं बोल रहा हूं कि पॉइंट ए पे, पॉइंट ए पे, पॉइंट ए पे, पॉइंट ए पे मैं ये बोल रहा हूं कि इसकी elastic property something like this E Z. Point A पे जो इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज आ रही है in the direction of Z, Z direction में इसकी जो इलास्टिक प्रॉपर्टी आ रही है ई जेड आ रही है। तो मैं बोल रहा हूं कि पॉइंट बी पे जेड डायरेक्शन में इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टी ऑल्सो ई जेड आ रही है। तो ऑब्वियस सी बात है ये जो मटेरियल है इसको हम होमोजीनियस बोल सकते हैं, क्योंकि जेड डायरेक्शन में इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो कैसी आ रही है बेटा, सेम आ रही है अलग-अलग पॉइंट पे। ऐसे, ऐसे मटेरियल को हम होमोजीनियस बोलते हैं, ऐसे मटेरियल को हम होमोजीनियस बोलते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ बेटा, इसका मतलब ये हुआ कि elastic property of point A in Z direction must be equals to elastic property of point B in Z direction. This is the condition for homogeneous. ये आपका कंडीशन जो है वो सेटिस्फाई होना चाहिए, तभी जाके हम होमोजीनियस बोलेंगे। हाँ जी, ये बात क्लियर हुई? Is this clear to everyone? Is this clear to everyone? Yes और नो, जल्दी से बताओ, क्या ये बात क्लियर हुई बेटा सबको? Is this clear to everyone? Anything is to be repeated? Anything is to be repeated? कोई भी चीज अगर आप रिपीट करवाना चाहते हो, कोई भी चीज ऐसी हो अगर आपको समझ में नहीं आ रही हो तो यू कैन आस्क।
यस प्लीज। आइसोट्रॉपिक, <clears throat> ठीक है, आइसोट्रॉपिक देखिए, आइसोट्रॉपिक देखिए रोहित, मैंने क्या बोला, आइसोट्रॉपिक एक पॉइंट पे बोला मैंने, किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर हर डायरेक्शन में, किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हर डायरेक्शन में आपकी इलास्टिक प्रॉपर्टी सेम आ रही है तो उसको मैं क्या बोलूँगा, उसको आइसोट्रॉपिक बोलूँगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया था इस, अ, बॉडी के अंदर पॉइंट ए, पॉइंट ए मैंने लिया था, मैंने बोला पॉइंट ए मैंने लिया था और पॉइंट ए पे मैंने बोला कि जो इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज है एक्स वाई और जेड डायरेक्शन में, इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज जो है एक्स वाई और जेड डायरेक्शन में, ये तीनों प्रॉपर्टीज क्या आ रही है बेटा, ये तीनों प्रॉपर्टीज अगर सेम आ रही है, तीनों प्रॉपर्टीज अगर सेम आ रही है किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हर डायरेक्शन में, तो उसको क्या बोलूँगा मैं, आइसोट्रॉपिक बोलूँगा। इसको अगर आप तोड़ मरोड़ के समझना चाहते हो तो ऐसे समझ लो कि एस एक्स डायरेक्शन में भी इसका स्ट्रेंथ मान लो, अ, एक्स डायरेक्शन में इसका स्ट्रेंथ मान लो 5 है एमपीए, वाई डायरेक्शन में भी 5 एमपीए है और जेड डायरेक्शन में भी 5 एमपीए, मतलब तीनों डायरेक्शन में आपको इक्वल स्ट्रेंथ लगाना पड़ रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, आइसोट्रॉपिक। ये एग्जांपल दे रहा हूँ मैं एक समझाने के लिए, ठीक है, ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बता रहा हूँ मैं, ठीक, ये है एग्जाम्पल, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं, जल्दी से बताइए, इज दिस क्लियर? ठीक है, तो ऐसे मटेरियल को हम क्या बोलेंगे बेटा, ऐसे मटेरियल को हम होमोजीनियस बोलेंगे। Is this clear now, is this clear now? ठीक है, अब देखिए मैंने क्या बोला, आइसोट्रॉपिक भी बता दिया मैंने आपको, होमोजीनियस भी बता दिया, बट हमारा जो पहला अजम्पशन है, पहला अजम्पशन हमें क्या बोलता है कि मटेरियल को हम आइसोट्रॉपिक और होमोजीनियस दोनों मानते हैं, दोनों मानते हैं, यस और नो? बिल्कुल सही, सही बात है, बिल्कुल सही बात है कि नहीं है, जल्दी से बताओ, बिल्कुल सही बात है, दोनों मानते हैं। अब दोनों को, दोनों को इकट्ठा करो जरा, दोनों को जोड़ो जरा। अब देखो एक क्या बोलता है, एक ये बोलता है कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हर डायरेक्शन में इलास्टिक प्रॉपर्टी सेम होगी, वो बोलता है आइसोट्रॉपिक। और होमोजेनियस क्या बोलता है, किसी दो पॉइंट पे, किसी भी अलग-अलग पॉइंट पे किसी एक गिवन डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज क्या होनी चाहिए बेटा, सेम होनी चाहिए, तो वो हो गया होमोजेनियस। अब दोनों को कोलैब करो, दोनों को क्लब करो, होमोजेनियस और आइसोट्रॉपिक मटेरियल कौन होगा? होमोजेनियस और आइसोट्रॉपिक मटेरियल आपका वो होगा जिसमें क्या रहता है कि हर पॉइंट पे हर डायरेक्शन में अगर आपकी प्रॉपर्टी सेम आ रही है तो ऐसे मटेरियल को हम क्या बोलेंगे, homogeneous and isotropic. Is this clear to everyone और not? Is this clear to everyone और नॉट? तो अगर मैं यहाँ पे ये बात लिख लूँ कंक्लूजन में, अगर मैं यहाँ पे बेटा ये बात लिख लूँ कंक्लूजन में तो किसी को दिक्कत तो नहीं होगी, किसी दिक-, किसी को दिक्कत तो नहीं होगी? जल्दी से बताना मैं क्या लिख रहा हूँ। देखो, a material, A material is said to be, a material is said to be homogeneous, homogeneous and isotropic, homogeneous and isotropic when it exhibit, when it exhibit same elastic properties, same elastic properties. हाँ जी, क्या लिखूं आगे? At, at any point, at any point in any direction, at any point in any direction. क्या ये लाइन सबको समझ में आई? अब आपने बहुत बार किताब में पढ़ रखी होगी, a material is said to be homogeneous and isotropic when it exhibits same elastic properties at any point it at any direction in any direction. पढ़ी तो बहुत बार है, पढ़ी तो बहुत बार है, बट आई थिंक अब आपको ये क्लियर हो रहा होगा। यस और नो? जल्दी से बताओ, बात क्लियर हो रही है? जल्दी से बताएँगे बेटा, बात क्लियर हो रही है कि नहीं? Yes everyone, is this clear now? Material को होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक कब बोलेंगे? मटेरियल को होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक तब बोलेंगे जब, जब इस मटेरियल के ऊपर, अब चलिए जरा इसको मैं आपको वही, वही डब्बा लेके आता हूँ जिस डब्बे की हम कल से जान ले रहे हैं, ठीक है, वही डब्बा ले लो, ले आओ उस डब्बे को, फिर से ले आओ उस डब्बे को, कोई दिक्कत नहीं है, फिर से ले आओ उस डब्बे को, कोई दिक्कत नहीं है, लाओ उस डब्बे को, इस डब्बे को फिर से लेके आओ। अब देखिए, देखिए जरा, मैंने क्या बोला, इस मटेरियल को होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक कब बोलेंगे बेटा? ये आपका वर्टिकल सेंट्रोइडल एक्सिस, ये हॉरिजॉन्टल सेंट्रोइडल एक्सिस और this is your longitudinal axis, ठीक है सर। देखिए, अब देखिए मटेरियल को होमोजीनियस और आइसोट्रॉपिक कब बोलेंगे? जब, जब ये जो मटेरियल है हर एक पॉइंट पे, मतलब ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है, ठीक, हर एक पॉइंट पे हर डायरेक्शन में, मतलब this is your Y direction, this is your Z direction, this is your X direction, ठीक। तो पॉइंट ए पे, पॉइंट ए पे जेड डायरेक्शन में कितना है, ई जेड है, एक्स डायरेक्शन में कितना है, ई एक्स है, वाई डायरेक्शन में कितना है, ई वाई है इसकी इलास्टिक प्रॉपर्टी, ठीक। सिमिलरली सी पॉइंट पे भी इसकी elastic properties X Z direction में ई जेड होनी चाहिए, वाई डायरेक्शन में ई वाई होनी चाहिए, एक्स डायरेक्शन में ई एक्स होनी चाहिए। क्लियर? सिमिलरली पॉइंट बी पे बेटा क्या होना चाहिए? जेड डायरेक्शन में ई जेड, वाई डायरेक्शन में कितना बेटा ई वाई, और एक्स डायरेक्शन में कितना ई एक्स। तो मतलब हर एक पॉइंट पे हर एक डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज अगर सेम हो तो इसको क्या बोलूँगा बेटा मैं? होमोजीनियस एंड आइसोट्रोपिक। जल्दी से बताओ क्या ये बात क्लियर हुई? जल्दी से बताओ क्या ये बात क्लियर हुई? अगर क्लियर हुई तो मुझे सारे, अ, कमेंट बॉक्स में बताएँगे। अगर कुछ भी दिक्कत है, अगर कुछ भी, अगर आपको लगता है कि सर थोड़ा सा ऊपर से निकल गया तो यू कैन आस्क। रिपीट करवाना चाहते हो तो आप रिपीट भी करवा सकते हो। Yes please, anything is to be repeated up to this point? Anything is to be repeated up to this point? कोई भी चीज रिपीट करवाना चाहते हो? यस, ठीक है, समझ में आ गई बात? इज दिस क्लियर नाउ? ठीक है, वेरी गुड। चलिए नोट कर लिया आप लोगों ने? यस, नोटेड। नोट कर लिया क्या? नोट कर लिया आप लोगों ने? ठीक है, आगे बढ़े। अगर किसी ने नोट नहीं किया हो तो आप नोट कर सकते हो, और कहाँ से नोट करना है आप लोग मुझे बता दीजिए, फिर वहाँ से मैं पेज छोड़ दूँगा। चलिए, <clears throat> तो ये तो रही बात बेटा पहले अजम्पशन की। इस अजम्पशन के ऊपर आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल काम करता है। हम हमेशा मटेरियल को आइसोट्रॉपिक और होमोजीनियस मान के चलते हैं। अब सबसे पहला सवाल यह कि अजम्पशंस क्यों लेते हैं हम? स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स या कोई भी सब्जेक्ट जो हम पढ़ते हैं तो उस टाइम अजम्पशंस क्यों लेते हैं यार? अजम्पशन के बेसिस पे हम लोग काम क्यों करते हैं? इसीलिए हम लोग देखिए, सबसे पहली बात तो ये समझने की जरूरत है कि अजम्पशन हम लोग हमेशा हमेशा देखा होगा आपने, चाहे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ा हो, चाहे आपने, अ, सॉइल मैकेनिक्स पढ़ा हो, चाहे आपने, अ, कोई भी थ्योरी पढ़ी हो स्ट्रक्चर या स्टील की, तो वहाँ पे कुछ अजम्पशंस हम, हम हमेशा लेके चलते हैं। अब सबसे पहली बात तो बेटा अजम्पशंस क्यों लेते हैं? अजम्पशंस हम लोग इसलिए लेते हैं कि कोई भी मटेरियल जो है वो आइडियली बिहेव नहीं करता है।
कोई भी मटेरियल जो आइडियली बिहेव हमेशा कभी भी नहीं करता है। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि कुछ अजम्पशंस ले लेते हैं, कुछ एक बाउंड्री कंडीशंस हम लोग ले लेते हैं और उस बाउंड्री कंडीशन के अंदर ही हम ये मान के चलते हैं कि आपका मटेरियल जो है वो काम करेगा, ठीक है। और उसी बाउंड्री कंडीशन के अंदर ही हम लोग मटेरियल को बिहेव करवाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। वो नियर बाय रिजल्ट्स होते हैं, वो नियर बाय रिजल्ट्स का एक कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। तो इसीलिए अजम्पशंस हम लोग लेकर चलते हैं मटेरियल्स को। अब देखो, क्योंकि कोई भी मटेरियल आपका परफेक्टली आइसोट्रॉपिक और परफेक्टली होमोजेनियस नहीं होता है, और कोई भी मटेरियल जो है होमोजेनियस और आइसोट्रॉपिक हो ही नहीं सकता यार आइडियली, बट इस तरीके से बिहेव करता है ये हम मान के चलते हैं ताकि हमारी एनालिसिस आसान हो जाए, हमारे जो कैलकुलेशंस जो है ना बेटा वो हमारे आसान हो जाए। तो इसलिए हम लोग असम्पशंस को लेकर चलते हैं। क्लियर है? क्लियर है बात? ठीक है जी। तो ये बात भी क्लियर हो गई कि अजम्पशंस को हम लोग क्यों लेकर चलते हैं, क्यों हम लोग हर, हर बार अजम्पशंस को पढ़ते हैं, हर थ्योरी से पहले हमें अजम्पशन देखने को क्यों मिलती है, ठीक। तो दूसरा जो अजम्पशन आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का रहता है, पहला अजम्पशन तो ये है कि मटेरियल को हम होमोजेनियस और आइसोट्रोपिक मान के डिजाइन करते हैं। दूसरा, दूसरा देखिए, दूसरा अजम्पशन क्या लिखता है, दूसरा अजम्पशन हम लोग यह मानते हैं स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में कि जो भी आपका मटेरियल होगा वो हमेशा हुक्स लॉ जो है, हुक्स लॉ को ओबे करेगा। तो material, material obeys, second assumption क्या है बेटा, material obeys Hooke's law, material obeys Hooke's law. अब सबसे पहली बात तो बेटा अब देखिए हुक्स लॉ, हुक्स लॉ क्या होता है, हम ये मान के चलते हैं कि जो भी मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं वो हुक्स लॉ को हमेशा फॉलो करेगा, हुक्स लॉ को जो है वो हमेशा फॉलो करेगा। अब देखिए हुक्स लॉ क्या है, अब देखिए डिटेल में हमने जाना है, हुक्स लॉ के ऊपर डिटेल में जाएँगे क्योंकि, अ, हुक्स लॉ हमें क्या बताता है कि stress is directly proportional to strain, stress is directly proportional to strain up to what बेटा, up to what, elastic limit. Elastic limit तक क्या होता है बेटा, stress is directly proportional to strain, ठीक है। तो ये जो अजम्पशन है वो इलास्टिक रीजन तक चलती है, ठीक है, इलास्टिक रीजन तक हमें ये अजम्पशन देखने को मिलता है, ठीक, कि हुक्स लॉ हमें ये बोलता है। बट अगर मैं टू बी प्रिसाइज अगर मैं बात करूँ तो हुक्स लॉ क्या बोलता है कि stress in the direction of applied load must be directly proportional to the strain in the direction of applied load, ठीक। <clears throat> ये बिल्कुल एकदम प्रिसाइज है। ये हुक्स लॉ ये नहीं बोलता है कि stress directly proportional to strain, stress in the direction of applied load must be equals to strain in the direction of applied load, हमेशा यही होता है, ध्यान में रखना। अब देखिए सबसे पहली बात तो <clears throat> सबसे पहली बात तो बेटा इसको समझने के लिए मुझे स्ट्रेस और स्ट्रेन को समझना पड़ेगा। सबसे पहली बात तो मुझे स्ट्रेस और स्ट्रेन को समझना पड़ेगा, उनके बिहेवियर को समझना पड़ेगा, तब जाके मैं आपको ये क्लियरली बता पाऊँगा, या आप भी तब जाके इस चीज को समझ पाओगे कि इन द गिवन डायरेक्शन ही मैं क्यों बोल रहा हूँ, इन द गिवन डायरेक्शन ही क्यों बोल रहा हूँ। इसके लिए आपको बस आधा या, अ, इसके लिए आपको बस थोड़ी देर और वेट करना है, ये भी आपके सामने खुल जाएगी बात कि in the direction of applied load ही मैं क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ इतना ध्यान में रखो अभी के लिए फिलहाल कि हुक्स लॉ क्या है, stress is directly proportional to strain, that is your Hooke's law.
अप टू नाउ, ठीक है, बात क्लियर है। आगे जो हुक्स लॉ के ऊपर जो डिटेल्ड, अ, डिस्कशन है वो मैं बाद में चलाऊँगा, क्योंकि अभी तक हमें स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों के बीच में हमें कोई मालूम पता नहीं है कि स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है, अप टू दिस पॉइंट। ठीक है, बात क्लियर है, समझ में आया। सेकेंड एजम्पशन क्या लेंगे बेटा कि material obeys Hooke's law. Material को हम ये मानते हैं कि कोई भी मटेरियल जो हम डिजाइन कर रहे हैं वो हमेशा हुक्स लॉ को फॉलो करेगा, ये हम लोग मानकर चलते हैं। ठीक है, थर्ड एजम्पशन क्या बोलता है देखो जरा, थर्ड एजम्पशन क्या बोलता है कि components are assumed to be prismatic. Components, components are assumed to be prismatic, prismatic. देखिए तो वो क्या बोलता है कि जो भी हम लोग मटेरियल डिजाइन कर रहे हैं उसको हम लोग प्रिज्मेटिक मान के चलते हैं। प्रिज्मेटिक का मतलब ये है, प्रिज्मेटिक का मतलब ये है कि जो, जो भी मटेरियल है उसका जो क्रॉस सेक्शन है, जो भी मटेरियल है उसका जो क्रॉस सेक्शन है वो हमेशा सेम रहेगा throughout the length. Throughout the length उसका क्रॉस सेक्शन जो है वो कभी भी चेंज नहीं होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? शेप और क्रॉस सेक्शन दोनों आपका through out the length same रहेगा। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं क्या बोल रहा हूं देखो जरा, दिस इज योर व्हाट बेटा, अगर मैं इसकी बात कर रहा हूं जिस डब्बे की हम, अ, पहली क्लास से जान ले रहे हैं, तो ये क्या हो गया बेटा आपका प्रिज्मेटिक हो गया। थ्रू आउट द लेंथ क्या है बेटा देखो जरा, throughout the length, throughout the length पूरे लेंथ में इसका डेप्थ ना वेरी कर रहा है, ना ही इसका डेप्थ वेरी कर रहा है, ना ही इसका विड्थ वेरी कर रहा है। ठीक है, बिल्कुल सेम है, हर चीज सेम चल रही है। ठीक है, तो इसी, इसी को बोलते हैं हम लोग प्रिज्मेटिक। यहाँ पे कोई भी सेक्शन अगर आप काट लो मिड पे तो आपका ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है बिल्कुल आपको सेम दिखेगा। ठीक है, तो ये हम लोग मानकर चलते हैं कि जो भी कंपोनेंट हम लोग डिजाइन कर रहे हैं वो प्रिज्मेटिक हो। ठीक, अब आप बोलोगे सर हमने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में वेरिएबल वाला भी देखा है, ठीक है, जहां पे टेपरिंग बार वाला आता है, इन सब के प्रॉब्लम्स भी हमने देखे हैं। माय डियर स्टूडेंट ये ध्यान रखना, इसकी एनालिसिस भी हम लोग स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में करते हैं, बट सबसे पहले क्वेश्चन में उसको मेंशन करना पड़ेगा कि हम प्रिज्मेटिक मेंबर की बात नहीं कर रहे हैं, उसको मेंशन करना पड़ेगा हम टेपरिंग बार के बारे में बात कर रहे हैं, या तो उसको क्वेश्चन में मेंशन करना पड़ेगा कि इसका जो डेप्थ है या विड्थ है वो क्या हो रहा है बेटा, वेरी कर रहा है। अगर, अगर प्रॉब्लम में वो आपको नहीं बता रहा है कि डेप्थ वेरी कर रहा है या, अ, डायमीटर उसका वेरी कर रहा है, नहीं बता रहा है, तब तक आप हमेशा उसको प्रिज्मेटिक लेकर चलोगे। Is that clear to everyone? अगर वो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बता के सिर्फ प्रॉब्लम आपके सामने दे रहा है तो हमेशा हम प्रिज्मेटिक लेकर चलेंगे। अगर वो नॉन प्रिज्मेटिक मेंबर्स के बारे में आपको, आपसे काम करवाना चाहता है, अगर वो नॉन प्रिज्मेटिक मेंबर के, अ, प्रॉब्लम्स आपको देना चाहता है तो उसको मेंशन करना पड़ेगा क्वेश्चन के ऊपर, या तो उसको डायग्राम देना पड़ेगा आपको। बात समझ में आ रहा है? अगर आपको वो डायग्राम नहीं देके सिर्फ लैंग्वेज में, अ, किसी मेंबर के बारे में डिस्कशन कर रहा है, उसके बारे में कुछ कैलकुलेशन करवा रहा है, तो हमेशा उसको हम प्रिज्मेटिक मान के चलेंगे। यही बेसिक अजम्पशन है हमारे, यही बेसिक अजम्पशन है, क्योंकि बेसिक अजम्पशन हमारे को क्या बोलता है कि हम हमेशा प्रिज्मेटिक ही मानकर चलेंगे अनटिल और अनलेस जब तक वो हमें मेंशन ना करे, जब तक वो हमें मेंशन ना करे। Is this clear to everyone, yes और नो? तो दैट इज प्रिज्मेटिक का मतलब क्या होता है बेटा? Shape and cross section, yes, dimensions, shape and cross sectional dimensions remains same, remains same, remain same throughout the length of the member, throughout the length of the member. हाँ जी, क्लियर है बात sir? Yes everyone, is this clear up to this point? क्या ये बात क्लियर है यहां तक? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? ठीक, तीसरा अजम्पशन समझ में आ गया? तीसरा अजम्पशन समझ में आ गया? बोलिए ना। ठीक है, फोर्थ अजम्पशन देखिए बेटा, चौथा अजम्पशन देखिए बेटा। चौथा अजम्पशन जो है आपका क्या बोलता है? Load is assumed, load is assumed to be static. हमेशा हम लोग स्टैटिक लोड के बारे में ही बात करेंगे, अनटिल अनलेस जब तक आपको बताएगा नहीं कि मूविंग लोड के बारे में बात कर रहे हैं, डायनेमिक लोड के बारे में बात कर रहे हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फटीग के बारे में बात कर रहे हैं। जब तक वो आपको नहीं बताएगा तब तक आप हमेशा स्टैटिक लोड ही लेके चलेंगे। स्टैटिक में कौन-कौन से लोड आते हैं जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ मेरे को। स्टैटिक, स्टैटिक लोड में कौन-कौन से लोड आते हैं जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। यस, जल्दी से बताओ स्टैटिक लोड में कौन-कौन से लोड आते हैं। <coughs> यस प्लीज, जल्दी से बताओ। कल हमने ये पढ़ा था ना लोड के बारे में। स्टैटिक लोड में किस किस लोड को हम लोग कंसीडर करते हैं बेटा? Dead load and gradually applied load. Very good Himani, very good.
यस, तो ग्रेजुअली अप्लाइड लोड और डेड लोड, रोहित डेड के साथ ग्रेजुअली अप्लाइड भी था, तो ग्रेजुअली अप्लाइड और डेड लोड, इन दोनों को हम लोग किसमें अज्यूम करते हैं बेटा? स्टैटिक लोड में अज्यूम करते हैं, स्टैटिक लोड के अंदर लेके चलते हैं। ग्रेजुअली अप्लाइड लोड क्या होता है? ग्रेजुअली अप्लाइड लोड क्या होता है? जहाँ पे हम लोग धीरे धीरे हम लोग वेट को बढ़ाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, चलो स्टैटिक में दो लोड आते हैं हमारे, एक आता है आपके पास डेड लोड, एक होता है आपके पास ग्रेजुअली अप्लाइड लोड। ठीक, ग्रेजुअली अप्लाइड लोड क्या होता है देखिए, फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास मेंबर है एक, ठीक, ये मेरे पास मेंबर है, इस मेंबर के ऊपर मैंने क्या करना है, 10 किलो न्यूटन का लोड लगाना है। ठीक है, 10 किलो न्यूटन का लोड। अब जब 10 किलो न्यूटन का लोड लगाना है तो मैं ऐसा नहीं करूँगा कि एक साथ 10 किलो लगाया और उसको लटका दिया, नहीं, हम क्या करेंगे, धीरे धीरे इसका वेट बढ़ाते जाएँगे। शुरू में फॉर एग्जांपल 2 किलो लगा दिया, तो 2 किलो न्यूटन लगा दिया, फिर 2 किलो लगा दिया, फिर 5 बार दो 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 करके लगा दिया। ठीक, तो वैसे अगर हम लोग धीरे धीरे हम लोग लोड अप्लाई करते हो तो that is your gradual applied load. अगर मैं एक साथ 10 किलो न्यूटन का लोड इसके ऊपर लगाऊँगा तो फिर एक ग्रेजुअली अप्लाइड लोड नहीं कहलाएगा, तो इसको हम क्या बोलेंगे बेटा, that is called your suddenly applied load, जिसको हम लोग शॉक बोलते हैं या इंपैक्ट बोलते हैं। क्लियर है? तो अगर मैं एक साथ 10 किलो न्यूटन लोड लगाऊँगा तो वो क्या हो जाएगा बेटा, वो हो जाएगा आपके पास सडनली अप्लाइड लोड। ठीक, अगर उसी 10 किलो को अगर मैं तोड़ तोड़ के लगाऊँगा तो that is called your gradually applied load. Is this clear to everyone? Is this clear to everyone? क्या ये बात क्लियर हुई? ठीक, अब जब तक क्वेश्चन आपको नहीं बताएगा, जब तक वो क्वेश्चन में मेंशन नहीं करेगा, तब तक आप क्या मानोगे? तब तक आप क्या मानोगे? तब तक आप ये मानोगे कि हमें स्टैटिक लोड को ही अज्यूम करना है, चाहे वो डेड हो चाहे वो ग्रेजुअली अप्लाइड लोड हो। ठीक है, या तो हम ग्रेजुअ-, उसको ग्रेजुअली अप्लाइड मानेंगे या तो डेड लोड मानेंगे, जब तक वो मेंशन नहीं करेगा कि इंपैक्ट लोड है। क्लियर है बात? बात क्लियर है? ठीक है, अगला देखिए, last assumption of your strength of material, जिसके ऊपर पूरा का पूरा आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल काम करता है, that is your effect, effect of self weight, effect of self weight of component, self weight of component is neglected, is neglected. देखिए बेटा क्या बोल रहा है, फिर से देखो, ये बोल रहा है कि जो भी आपके पास मटेरियल है जिसके ऊपर आप लोग लोडिंग कर रहे हो, ये जो मटेरियल है जिसके ऊपर आप लोग लोडिंग कर रहे हो उसके सेल्फ वेट को हम लोग नेग्लेक्ट करेंगे। ये एक अजम्पशन है, सेल्फ वेट को हम लोग नेग्लेक्ट करेंगे अनटिल अनलेस जब तक वो मेंशन ना करे। जब वो मेंशन कर रहा है फिर तो हमें लेना है, अगर वो मेंशन नहीं कर रहा है क्वेश्चन के अंदर, सेल्फ वेट को मेंशन नहीं कर रहा है मेंबर का, तो तब तक हम क्या करेंगे, उसको इग्नोर करेंगे। जो भी एक्सटर्नल लोड हमने अप्लाई किया है सिर्फ उसी के ऊपर आपकी एनालिसिस चलेगी, सिर्फ उसी के ऊपर आपकी एनालिसिस चलेगी। जल्दी से बताओ ये बात क्लियर हुई कि नहीं हुई, जल्दी से बताओ ये बात क्लियर हुई कि नहीं हुई।
Yes please, is this clear to up, uh, is this clear up to this point? Is this clear up to this point? Assumption 3 से लेके अजम्पशन 5 तक किसी को कोई दिक्कत? अजम्पशन 3 से लेके अजम्पशन 5 तक किसी को कोई दिक्कत? सारी बातें समझ आ गई? सारी बातें समझ आ गई? जल्दी से बताएँगे बेटा। यस प्लीज। ठीक है, तो यहाँ तक जो भी हमने बात करी है वो बातें क्लियर है सबको? वो बातें क्लियर है सबको? ठीक है, तो देखिए, तो, अ, जैसे कि, अ, आज के क्लास में शुरुआत में मैंने आपको बता दिया था कि हम अभी क्या बात करेंगे बेटा, हम अभी उस अजम्पशंस के बात, बारे में बात करेंगे जिसके ऊपर पूरा का पूरा आपका स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल काम करता है। ये पाँच बेसिक अजम्पशन है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के। ये पाँच बेसिक अजम्पशन वो हमेशा रहेंगे, चाहे वो आप बेंडिंग पढ़ रहे हैं, चाहे वो आप शियर के बारे में पढ़ेंगे, चाहे आप टॉर्शन के बारे में पढ़ेंगे, ये पाँच बेसिक, बेसिक अजम्पशन जो है वो हमेशा रहेंगे। हाँ, इसके ऊपर कुछ और ऐड करवाना चाह रहा है तो हर एक चैप्टर में ऊपर से ऐड होता जाएगा। ये पाँच तो हमेशा रहेंगे ही रहेंगे, ये ध्यान में रखना। इसीलिए मैंने आपको क्लास के स्टार्टिंग में बता दिया था कि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पाँच बेसिक अजम्पशन के ऊपर काम करता है। अब फटाफट से गिनवाओ। सबसे पहला क्या था बेटी, बेटा? सबसे पहला ये था material is assumed to be homogeneous and isotropic, पहला अजम्पशन ये। दूसरा अजम्पशन क्या था? हुक्स लॉ ओबे करना चाहिए आपका मटेरियल। तीसरा क्या था? प्रिज्मेटिक होना चाहिए। चौथा क्या था? लोड को हम लोग स्टैटिक मानेंगे। और पांचवा क्या था? पांचवा ये था कि सेल्फ वेट जो है कंपोनेंट का उसको हम लोग नेग्लेक्ट करके चलेंगे अनटिल और अनलेस वो मेंशन ना करे। ठीक है, इन पाँच अजम्पशन के ऊपर ही आपका पूरा का पूरा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल आपका काम करता है। क्लियर है बात यहां तक? क्लियर है बात यहां तक? यस और नो जल्दी से बताएँगे। क्लियर है बात यहां तक? जल्दी से बताएँगे। Yes please, any doubts, anything is to be repeated? कोई भी चीज अगर आप रिपीट करवाना चाहते हो। ठीक है, क्लियर है, वेरी गुड। आगे देखिए, अब कुछ मिसलेनियस टॉपिक है, कुछ मिसलेनियस टॉपिक है। देखिए, अभी तक हमने मटेरियल की प्रॉपर्टीज में हमने अभी तक, अ, दो चीजें देखी है, आइसोट्रॉपिक एंड होमोजीनियस। ठीक, आइसोट्रॉपिक भी समझ में आ गया हमने, होमोजीनियस भी हमें समझ में आ गया। ठीक, एक शब्द आपने भी सुना होगा, ऑर्थोट्रॉपिक।
ऑर्थोट्रॉपिक, ठीक, ये भी प्रॉपर्टी होती है, इस टाइप का भी आपका मटेरियल देखने को मिलता है, ठीक है। अब ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल क्या होता है देखो जरा। ऑर्थोट्रॉपिक मटेरियल क्या होता है कि जिसमें डिफरेंट इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे या at any point in perpendicular direction. क्या परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो प्रॉपर्टीज होगी वो क्या होगी बेटा, डिफरेंट होगी। समझ में आ रहा है? ऑर्थोट्रॉपिक ना, ऑर्थोट्रॉपिक का मतलब क्या है, different elastic properties, different elastic properties, different elastic properties at any point, at any point in perpendicular directions. तो किसी भी पॉइंट पे अगर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में किसी भी पॉइंट पे, ये ध्यान में रखना, किसी भी पॉइंट पे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अगर आपकी प्रॉपर्टीज डिफरेंट आ रही है तो उसको क्या बोलेंगे बेटा हम लोग, उसको क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे उसको, उसको ऑर्थोट्रॉपिक बोलेंगे। For example, for example this, मान लो कोई पॉइंट है हमारे पास, दिस पॉइंट, ठीक, ये मान लो पॉइंट ए है। इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, इस पॉइंट पे क्या हो रहा है कि <clears throat> जो आपकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज है ना वो डिफरेंट है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। फॉर एग्जांपल एक्स, वाई और जेड, ये तीन डायरेक्शन है आपके, ये तीन डायरेक्शन है, तीनों में जो प्रॉपर्टीज है वो डिफरेंट है। मान लो यहाँ पे है ये आपका ई वन है, यहाँ पे आपका ई टू है, यहाँ पे आपका ई थ्री है, ठीक। तो पॉइंट ए पे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो आपकी इलास्टिक प्रॉपर्टीज है अगर आपकी डिफरेंट आ रही है तो उसको क्या बोलेंगे बेटा हम लोग, ऑर्थोट्रॉपिक। क्या बोलेंगे उसको हम लोग, orthotropic. Is that clear, is that clear, yes और नो? तो अगर मैं ऑर्थोट्रॉपिक के एग्जाम्पल की बात करूं तो जो भी आपके लेयर्ड मटेरियल होते हैं, जो भी आपके लेयर्ड मटेरियल होते हैं लाइक प्लाईवुड, ग्रेफाइट, ये सारे जो मटेरियल होते हैं वो हमेशा ऑर्थोट्रॉपिक के कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो layered material example for this, example क्या है, layered material like, yes you can say that sedimentary rock marbles, yes, like plywood comma graphite, ये आपके टिपिकल एग्जाम्पल है। बाकी आप भी कोरिलेट कर सकते हो, कोई भी लेयर्ड मटेरियल आपको दिखता है तो उसको हम लोग ऑर्थोट्रॉपिक के कैटेगरी में रखते हैं, ठीक है। क्यों रखते हैं? क्योंकि इलास्टिक प्रॉपर्टीज परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हमेशा क्या आएगी बेटा, डिफरेंट आएगी उसकी। समझ में आ रहा है बात? Is that clear?
ठीक, एक और प्रॉपर्टी होती है मटेरियल की, या एक और टाइप का मटेरियल होता है आपका जिसको हम लोग एनआइसोट्रॉपिक बोलते हैं, एनआइसोट्रॉपिक। ठीक, तो देखो जरा, ये तो कहीं ना कहीं आइसोट्रॉपिक का उल्टा दिख रहा है, आइसोट्रॉपिक का उल्टा दिख रहा है। आइसोट्रॉपिक क्या था? Same elastic property at a point in every direction. तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा? Different elastic property in a different direction at a given point. बिल्कुल सही बात है, जल्दी से बोलो। Material having, material having, materials having different elastic properties, materials having different elastic properties in different direction in a given point, sorry, in at a given point, direction at a given point. Clear है? सही बात है। ठीक, एनाइसोट्रॉपिक मतलब किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हर एक डायरेक्शन में क्या हो बेटा, अलग-अलग प्रॉपर्टीज हो, लाइक दिस। ठीक, this is your E one, E two, E three, E four, E five, E six, like this. हर एक डायरेक्शन में इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती जा रही है बेटा, चेंज होते जा रही है। ठीक है, तो आइसोट्रॉपिक का उल्टा हो गया है, समझ में आ रहा है। आइसोट्रॉपिक में क्या होता है, हर एक डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज सेम होती है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, इसका उल्टा। ठीक, एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल्स किसको बोलते हैं बेटा हम लोग, इसके एग्जांपल्स मटेरियल्स विद क्रैक, कि जिन मटेरियल्स में क्रैक आ जाता है और जिनमें वॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, खाली जगह जहाँ पे होती है, वो हमेशा कैसे बिहेव करेंगे, वो एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल की तरह बिहेव करेंगे। उसमें क्या रहता है कि जहाँ पे क्रैक्स आ जाते हैं मटेरियल में और जहाँ पे वॉइड्स वगैरह छूट जाता है मटेरियल के अंदर, तो वहाँ पे इलास्टिक प्रॉपर्टीज हर डायरेक्शन में डिफरेंट आनी लग जा, डिफरेंट आनी शुरू हो जाती है, तो उसको हम लोग एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल के कैटेगरी में उसको रख लेते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे एग्जाम्पल लिख लो, materials, materials with crack, material with crack and voids, and voids will behave as, will behave as anisotropic materials.
क्लियर है सर बात? Is this clear up to this point? Is this clear up to this point, yes और नो? क्या ये बात यहाँ तक आपको क्लियर है? ठीक है, इज दिस क्लियर? यस, ठीक है, ठीक है। तो नोट कर लिया आप लोगों ने? नोट कर लिया आप लोगों ने? नोट कर लिया आप लोगों ने?